मुझे यकीन है कि सभी लोग को यह पसंद आएगा सभी स्टेट के लोगों को पसंद आएगा क्योंकि इस गाने का मेलोटी बहुत ही खुशूरत है तो गाना इस्ट्रस है फ्रेंड्स मेरा माराथी प्रोनसियेशन उतना चाह नहीं होगा लेकिन मैं कोशिस करता हूँ इस साल तूरू तूरू उर्ती केस भूरू भूरू दव्या दोल्या वर्बट धलली जस्री मावा लत्य उन्हात के वरच बनात नागिन साला सलली तो आज मैं आपको complete lesson इस song का देने जा रहा हूँ ठीक है तो शुरू करता हूँ फ्रेंड्स यह लेखिए यहाँ पे लिरिक्स दिया हुआ है कि साल तूरू तूरू यहाँ पे whole numbers यह जो आपको बजाने है बी मतलब आपको ब्लो करना है और बी मतलब आपको ड्रॉ करना है बी मतलब फुकना है डी मतलब आपको डी खिचना है और भी फुकना है फ्लो करना है यहाँ पे सरगम में notation दिया हुआ है जो सरगम बजाना जानते हैं वो किसी भी mouth organ पे 20 holes 16 holes 12 holes पे यह notation देके बजा सकते हैं और जिनके पास 24 holes का mouth organ है tower है suzuki है या कोई भी 24 holes का mouth organ है वो यह hole number देके बजा सकते हैं ठीक है इसमें आपको यह slider की जुरूत नहीं पड़ेगी without slider वाले mouth organ पे आप बजा सकते हैं ठीक है तो देखे गाना शुरूँगा ही 9 number hole से आपको फूप के शुरू करना है sal c-h-e-a-l यहाँ pronunciation हो सकता है sal हो या चाल हो मुझे उतना अच्छा से मालूम नहीं तो लेकिन गाना मैंने जो सुना है महाँ पे sal hissal turu turu ठीक है तो hissal 10-11 आपको बजाना है 10 में draw करना है b में blow करना है turu turu 10-11 पहला turu 10-11 10 में आपको खिचना है और 11 में फूपना है और last turu में 10 में आपको draw करना है और 9 में फूपना है यानि कि 10-11 10-9 बजाना है अब आपके सामने note रहेगा मैं धेरे बजाओंगा आप देखते रहे हैं और सीखते रहे हैं देखे फिसल तूरू तूरू 9-10-11 10-11 10-9 सारे गर रेगर रेशा ठीक है फिस देखे स्लो में बजाता हूँ फिसल तूरू तूरू नेक्स्ट उर्ति केस भूरू भूरू उर्ति 9-9 ब्लो करना है केस 10-11 भूरू भूरू 10-11 10-9 ठीक है उर्ति 9-9 देखे ठीक है उर्ति केस भूरू भूरू और एक पर बजा आ रहा हूं स्लो में आप मेरा मूमें देखे ठीक है उर्ति केस भूरू भूरू नेक्स्ट दव्या दोल्यावर बट धलली दव्या 9-9 ब्लो करना है दोल्यावर 10-11-11 बट 10-9 धलली 8-9-10 ठीक है देखे स्लो में ठीक है फिर से देखे दोल्यावर बट धलली फिर से स्लो में बजाता हूं ठीक है रिखे प्लो करना है अगा दोल्यावर बट धलली नेक्स लाइं आप यह आपने पहला लाइन जो बजाया था बिल्कूल उसी तरह से है देखें जसी नाइन नाइन मावा लत्य टेन इलेवन टेन इलेवन उन्हात टेन नाइन नाइन ठीक है फास बजाएंगे तरह से बजेगा ठीक है जसी मावा लत्य उन्हात नेक्स्ट केवरच बनात केवरच बनात 10 11 11 10 9 9 ठीक है केवरच बनात ठीक है नाइन नाइन सला सलली नाइन सला सलली नाइन 10 9 9 सला 10 9 सलली 6 8 6 sorry 6 8 9 नाइन सला सलली ठीक है ठीक है